दोस्तों ब्रंदाबन की पावन धर्ती पर मैं लगातार आपको महान संत के दर्सन करा रहा हूं लेकिन आज एक अदबुत संत के दर्सन करा रहा हूं अतुलिय संत के दर्सन करा रहा हूं महान संत के दर्सन करा रहा हूं जो वर्थों से ब्रंदाबन में वास कर रहा हैं ब्र प्रशाद जगह-जगह है, कहीं पर भी निकल जाईए, आपको प्रशाद मिलेगा लेकिन ब्रद्ध होने के बाद भी महाराज जी की ऐसी लगन है ऐसी लगन है कि ठाकूर जी को प्रशाद अपने हाथ से बनाते हैं, ग्रहन कराते हैं और फिर परिक्रमा के लिए जाते हैं, भागवत कथा में सामिल होने जाते हैं और फिर भजन किर्टन करते हैं महराजी का भावपूर दर्चन देगे, महराजी बहुत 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 पढ़ान, गनवस महराजी प्रशाद इतना चलहा के उपर गिरावमत हैं, गिरने का लक्षन है, अपना बढ़ाई, अपना अपनी से हम इसना भजन नहीं करते हैं, अपना भजन के पसंद है, अपने समझना चाहिए, जैसे महराजी बहुत बड़े लोग, डौक्टर बन जाते हैं, इंज्ञीनियर बन जाते हैं, बहुत पढ़े-लिचे हो जाते हैं, तो आपने आपको İAKиков है, अहंकार है, अहंथ हैं कार, वह सब कहता है, जी, लेकिन श्रंत तो वही है, जो अपने को सब से ठाकुर जी के शेवा करते हैं अपना ठाकुर जी उसके प्रशंता के लिए करना चाहिए निसकाम करना चाहिए उसके फल की इच्छा नहीं करनी चाहिए उनके प्रशंता के लिए उनके प्रशंता के लिए के वल ठाकुर जी की मलब नाम जपिये लेकिन फल की इच्छा नहीं करें निस्काम सेवा करें इसकाम भाव करें maharadji आपकी उम्र कितनी हो ड़ी हमरा हो लज जियाक्ञतार बशोट को ड़ले अब अभी भी ठाकुर जी को परशाद बना कर कना कर गांड आद आपने अच्छा महारा जी जैसे कह साल से अपने बनारे लगे जमना की नारे पहां पर रहने लगे यहां अच्छा अब प्रतिदिन जो है ढ़कुर जी को कई वजे परिशाद बनाते हैं महारा जी में बनाव पाके आप बरसन माल के जा रहे हैं परशाद है किसी को परशाद का अपना ह से प्रशाद परशाद परशाद के परना कर थे ही ही तो महाराजी प्रशाद की फिर बेवस्ता कैसे होती है कर दिस अपने से ले आते हां हूं है아 और अपने हां से प्रशाद बनाकर ग्राण कराकर और फिर अच्छा परिक्रमा लगाते हैं अब जा रहे हैं परिक्रमा लगाने एक बजे रोज दिना जाते हैं आज तीन बज गिया आज तीन बज गिया एक बजे रोज परिक्रमा लगाने जाते हैं और करें घंटे में महारा परेका दिया हैं को भी परीशाद बनाते होंगे थाको चार फूलका चार फूलका दो फूलका रख देते हुआ हो ही पाते हैं है और फूलकी फूलका से बना जिए हैंות सिम्लीपा सब्सक्वाते हैं तो महाराद जी के दर्सन आप करिए महाराद जी का भावपुर दर्सन करिए शेटर साल की उम्र है लेकिन महाराद जी अभी भी प्रशाद स्वेम बनाते हैं ठाकु जी को प्रशाद गराड़ कराते हैं और देखिए महाराद जी अनंत भक्ती में लीन होकर भावपूर से जा रहे हैं अभी प्रतिदिन का नियम है महाराद जी का परिक्रमा लगाना परिक्रमा लगा के साम को आते हैं ठाकु जी को प्रशाद गराड़ कराते हैं और फिर भजन किरतन में लीन हो जाते हैं तो जिस बत पर जिस रास्ते पर महाराजी जा रहे हैं आप एक बार फिर दर्शन करिए वह रास्ता यह पाथ यह मार्ग जो है यह हम सभी के लिए पावन है हम सभी के दन है ऐसे संतों के पाओं के रज की बलब भूल भी मिल जाए तो आप यह समझें कि जीवन धन्य हो जाने मिलता है हर जगए मिलता है लेकिन 76 वर्ष की उम्र होने के बाद भी माराजी कहते हैं कि अपने हाथ से बड़ी सुधता से भाव से बनाते हैं तब ही ठाकूर जी गरहन करते हैं परशाद और फिर उसके बाद वो स्वेम परशाद गरहन करते हैं तो ब्रंदाबन में ऐसे मह कातार में कराता रहूंगा